आज के वीडियो के इंदर हम लोग सीखने वाले है स्मूर्ट ट्विक्स्टर्स क्रिएट करना यूजिंग ब्लर एमवी एप जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हो डाउनलोड करने की वाद आपको अप्लीकेस के अंदर आजाना है एंड देन आपको क्लिक करना है यहां पर स्टार्ट क्रेटिंग वाले आप्शन पर क्लिक करने की बाद आपको यहां पर प्लेंटी ऑफ आप्शन तेखने को मिल जाते हैं प्लेंटी ऑफ टूल्स मिल जाते हैं बट आपको यहां पर सिलेक करना है एफ fps के options रहते हैं so I prefer कि आप यहां पर 120 को select कर लो 120 fps आप यहां पर 30 60 कुछ भी कर सकते हो 120 सिलेक कर लो and then आपको क्लिक करना है mark duplicate frames पे अब यह क्या चीज है ना मैं थोरा से explain करता हूं basically ना आपके जो भी anime की clips होते हैं उनमें बहुत ही सारा dead frames होता है ठीक है so आप उनको जब भी मतलब ट्विक्स्टर करते हो तो वह dead frames बार बार रिपीट होने लग जाते हैं जिसके बज़े से आपका जो clip है उसमें बहुत ही सारा मतलब की lag आ जाता है so अगर आप यहां पे mark duplicate frames का यूज करोगे so आप इनका जो tag range है उसको बरहा कमा करना अपना जो भी duplicate frames है उनको यहां पे मतलब की select कर सकते हो and उनको basically remove कर सकते हो ठीक है जिससे आपका जो twixter है वह बहुत ही हद तक smooth हो जाता है in comparison to normal slow motion ठीक है so tag range को बरहाने से यहां पे कुछ इस तरह से red करकी selection हो जाता है basically मतलब की duplicate frames का and then आपको back आ जाने है done पे click करके and आपको click कर दिने है convert वाले option ठीक है convert पे click करने के बाद थोरा सा time लग सकता है depend करते है क्या आपका hardware कितना strong है तो उसी के सापसी हाँ पे थोरा सा time लगता है render होने में convert होने में आप इसको चो भी कहते हो and one more thing कि यह जो blur amv application है यह बस और बस iOS के लिए है so if there's any android user कुछ महीनी का और wait कर लो blur amv android में भी आ जाएगा so just थोरा सा wait करते हम जब तक convert होता है so once it is exported आपके सामने आपका क्लिप आ जाएगा जिसको आप सेफ कर सकते हो on the go but आप उसको यहां भी प्ले करकी भी देख सकते हो कि आपका जो भी बेसिकली क्विक स्टार है वो किस थना का हुआ है and कुछ अगर आपको यहां पर मतलब की और ठीक करना है तो आप नीचे यहां पर repair frames पर click कर सकते हो and same अपना वही frame अगरा को repair कर सकते हो अगर किसी particular frame पर warp आ रहा है मेरे किसी frame पर warp नहीं आ रहा है so I will just not use the option of repair frames and मैं इसको यहां से सीधे on the go save कर सकता हूँ and yes that was it for today's video कोई भी दिक्कात आती है तो नीचे comment कर सकते हो बाख ही मिलते हैं आपसे next video में तब तक के लिए bye